नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Neetesh Ojha है और आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं केरल में हुए बॉम्ब ब्लास्ट के बारे में, जिसके चलते भारत सरकार ने दिल्ली, मुंबई, लखनऊ समेत कई बड़े शहरों में हाई सिक्योरिटी अलर्ट घोषित कर दिया है। तो हुआ क्या कि केरल के कालमसेरी नामक शहर, जो कि मोस्ट फेमस डिस्ट्रिक्ट एर्नाकुलम में आता है, यहाँ पर सामरा इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर में यहोवा साक्षी ईसाइयों का धार्मिक सम्मेलन हो रहा था, जिसमें 2000 से अधिक ईसाई मौजूद थे। तभी यहां एक के बाद एक लगातार तीन बॉम्ब ब्लास्ट हुए, जिसमें मौके पर ही दो लोगों की मौत हो गई और 36 से अधिक लोग गंभीर रूप से घायल हैं। इस घटना के पश्चात देश के गृह मंत्री अमित शाह ने केरल के सीएम पिनरई विजयन से फोन पर बात की और परिस्थिति को कंट्रोल करने के लिए तुरंत ही एनएसजी और एनआईए की टीम को केरल में भेज दिया। साथ ही दिल्ली, मुंबई, लखनऊ समेत देश के कई बड़े शहरों में तुरंत हाई अलर्ट घोषित किया। शुरुआत में इस बॉम्ब ब्लास्ट को एक टेरर अटैक माना जा रहा था, क्योंकि जब से इजरायल और हमास की वॉर स्टार्ट हुई है तब से केरल में एक के बाद एक फिलिस्तीन के समर्थन में कई रैलियां निकल रही हैं। और इस बॉम्ब ब्लास्ट के एक दिन पहले यानी कि 28 अक्टूबर को केरल में फिलिस्तीन के समर्थन में एक बहुत बड़ी रैली निकाली गई थी, जिसमें हमास के लीडर ने वर्चुअली भाग लिया था और इस रैली को संबोधित किया था। इस बॉम्ब ब्लास्ट से जुड़ी जानकारी प्राप्त करने के लिए एनआईए ने जैसे ही अपना ऑपरेशन स्टार्ट किया, उसके कुछ ही घंटे के अंदर केरल के त्रिशूर जिले से Dominic martin नामक व्यक्ति ने इस हमले की जिम्मेदारी अपने सर लेते हुए पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया है।
यह व्यक्ति खुद एक ईसाई है और उसने इस अटैक के पीछे की वजह यह बताई है कि वह ईसाइयों के कुछ नियमों से सहमत नहीं था, इसीलिए उसने ईसाइयों की चल रही धर्म सभा में बॉम्ब ब्लास्ट कर दिया।
इस व्यक्ति की बातों में कितनी सच्चाई और कितनी नहीं, ये एनआईए बहुत जल्द पता कर लेगी, क्योंकि हो सकता है कि इस हमले के पीछे मास्टरमाइंड कोई और ही हो। अब मैं आपको केरल के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें बता देता हूँ, जैसे कि केरल भारत का सबसे एजुकेटेड राज्य है। यहाँ की साक्षरता दर चौरानवे प्रतिशत है और यहाँ सभी धर्मों के लोग रहते हैं। केरल में हिंदू पचपन प्रतिशत के करीब हैं, मुस्लिम सत्ताईस प्रतिशत और क्रिश्चियन अठारह प्रतिशत से अधिक हैं। इसी के साथ ये है वीडियो का अंत। यदि आपको हमारी मेहनत पसंद आ रही तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।